नमस्कार दोस्तों एक बार फिर आपसे भी का बहुत-बहुत स्वागत है हमाई इस ऑफिशल चैनल पर जिसका नाम है नीज पॉलिटेक्स अंडेक्स दोस्तों आज की इस नहीं वीडियो में आपको बताने चाह रहा हूँ युंड़े क्रेटा वर्शेस फॉर्ड इको स्पो उसमें पेटॉल वे Remo की लाउंच किया गया है दोर चली चुरू करते सबस्पहले इन दोनों के स्पैसिफिकेशन से और कंपार करते की इमें मैं दोनों से कौनसी अच्छी है तो चली दोप चुरू गरते हैं इजंचन से तो द्रैस मन घंजन केश और 2020 घंजन वीरिवियो exposed को स्पोर्ट का मलता है 1.5 लीटर डीजल इंजन साहे साथ युंडे क्रेटा का यूटी वीजीटी सी इडी इंजन पावर जनेरेट करता है 126 बहपी का और मैक्स टॉक यह देता है आपको 26 न्यूटन मीटर का वहीं आपको 1.5 लीटर डीजन इंजन वाला फॉड इको स्पोर्ट का इंजन 99 बीच का पावर जनेरेट करता है और 205 न्यूटन मीटर का टॉक देता है दोस्तों यहाँ पे माइलेज की गरम बात करें तो क्रेटा यहाँ पे आपको 20 किलोमेटर पर आँसाथ यहां पे सिरेंडर इन दोनों गाड्यों में चार दे गए गए हैं और वी इन-Line सिस्टम के ऐस अगर हम Brayks & Steering की अगर हम बात करते तो यहां पे Prnt Brake टाप और rear brake टाइप दोनों घॉर्ड डिया गया है साध चाहिए साथ minimum traning radius यहा पे क्रेटा में आपको मिल ज जाता है 5.3 मीटर सेरिंग यहां पर आपको पावर स्टेट मिल जाता है दोनों गाड़ियों में और वील्स न टैर्स के गर हम बात करते हैं तो यहां पर आपको वील्स जो है वह एलॉइ विल्स में जाते है और स्पेर मिलता है सील का सो गर हम कैपसीटी और कुछ इसके कव ब मिलता है 200 mm का कैपसीटी जो अगर हम कैपसीटी में इसकी बात करते हैं तो यहां पर आपको बूट्स पेस फ इनकी फीचर्ज के बार में तो आपको एरबैक मिल जाते है दोवाडियों में छें और वहीं आपको सीटर्बल्ड वार्निंग भी दोनों में कौमन मिल जाती है पर वेराइस Ford EcoSport में आपको दो फीचर्स ज्यादा मिलते हैं जो कि है टायर पेस्ट मॉनिटरिंग सिस्टम और चाइल्ड सीट एंकर पॉइंट्स दोस्तों ब्रेकिंग इंट्रेक्शन में यहाँ पे ABS मिल जाता है आपको दोनों गार्डियों में कॉमन है EPDB common है और साथ ESPB common है यानि की electronic stability program तो यहाँ पे Ford EcoSport में आपको brake assist मिल जाता है जो की क्रेटा में नहीं है क्रेटा में Hill Hold Control दिया गया है वेराइस Ford EcoSport में नहीं दिया गया है तो दोस्तों Locks and Security के बार में अगर हम बात करते हैं आपको engine immobilizer मिल जाता है दोनों में Speed Sensing Door Lock मिल जाता है और Child Shifty Lock मिल जाता है वेराइस Central Locking जो है वो क्रेटा में remote से update की जाती है वहीं Ford EcoSport में Keyless से तो अब हम बात करते हैं कुछ comfort and convenience के बार में तो यहाँ पर आपको AC मिलता है वो automatic climate control मिल जाता है और rear AC वो क्रेटा में आपको मिलता है आपको keyless start और button start मिल जाता है cruise control मिल जाता है parking sensors मिल जाते हैं और parking assist जो है वो reverse camera with guidance मिल जाता है आपको क्रेटा में whereas Ford EcoSport में सिफ reverse camera यहाँ पे vanity mirrors जो है वो क्रेटा में सिफ co drivers के लिए मिलते हैं और यहाँ पे Ford EcoSport में driver और co driver दोनों के लिए सिट से नब बल्स्टिक के अगर हम बात करते हैं यहाँ पे seat का material जो क्रेटा में यूस किया गया है वो है leather और साज़ साथ यहाँ पे leather wrap किया गया है steering wheel को और gear knob को भी सो वही Ford EcoSport को fabric का material दिया गया है साज़ साथ यहाँ पे steering wheel और gear knob जो है उसको भी leather wrap किया गया है जो यहाँ पे driver seat adjustment जो है वो दोनों ही गाडियों में manual with height adjustment दिया हुआ है और front passenger seat adjustment है वो भी manual है सो rear passenger seat type जो है वो bench type यहाँ पे आपको मिल जाता है और यहाँ पे interior जो है वो दोनों में ही आपको dual tone मिल जाता है यानि कि आपको kratah में मिलते है premium dual tone black and beige और यहाँ पे आपको Ford EcoSport में मिल जाते है dual tone जो कि है black and grey so exterior के अगर हम बात करते हैं आपको sunroof moonroof जो दोनों गाडियों में मिल जाता है जो कि electrically adjustable है साथ यहाँ पे आपको chrome fish exhaust pipe भी मिलता है जो कि kratah में दिया गया है whereas Ford EcoSport में यह नहीं है दोस्तो अब हम बात करते हैं इनके main features के बार में तो यहाँ पे आपको integrated industrial system मिलता है इसका heading style देता है tood in और यहाँ पे आपको touch screen display मिलता है whereas आपको दोनों ही गाडियों में GPS navigation मिल जाता है USB connectivity मिल जाती है जो Ford EcoSport में नहीं है जैसे कि iPod compatibility और internal hard drive और साथ यहाँ पे speakers जो है आपको kratah में 6 मिल जाते है whereas EcoSport में सिर्फ 4 दोस्तों यहाँ पे Ford EcoSport में voice command feature दिया हुआ है पर kratah में यह नहीं है तो अगर हम Ford EcoSport की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको Ford EcoSport के लिए manufacturing warranty देता है दो साल की और km में सिर्फ एक लाग तक की तो अगर हम colors की बात करते हैं तो यहाँ पे kratah में 5-6 colors का आपको option मिल जाता है जो कि है marine blue, phantom black, fiery red, star dust, passion orange, sleek silver और polar white दोस्तो इन में सबसे ज्यादा color में boogings आई है वो इस बार इसकी जो नए color है passion orange उसमें आई है और इसका polar white है उसमें आई है तो अगर आप चाहें तो passion orange भी एक बार ट्राय करके देख सकते हैं और whereas मैं आपको चलिस्ट करूँगा कि आप polar white खरीदे क्योंकि वो सबसे आदा अच्छा देखता है वेराइस अकर हम बात करें ford eco sport के बार में तो यहाँ पे आपको lightning blue, absolute black, smoke grey, cannon race, moondasilver, race red और diamond white मिल जाता है इन में सबसे आदा अच्छा color है वो lightning blue है आपने काफे जादा इसको roads पर देखा भी होगा साइसा diamond white भी इसमें काफी अच्छा लगता है तो दोस्तों यह था था इसके colors, specifications और features के बार में तो हम बात करते हैं इनके price range के बार में दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप इसमें diesel भी खरींदे तो अगर आप डीजल में ही अगर आप automatic variant सोच लें तो इसमें आपको 2 variants मिलते हैं जिनकी शुरुबात होती है 14.74 lakhs लेके 16.56 lakhs तक पर दोस्तों इसमें एक main problem यह है कि अगर आपको 6 air wax का feature अगर आपको अगर आप चाहते हैं कि आप इसमें automatic variant करी दे तो इसमें सिफ एक ही variant आता है जिसकी शुरुबात होती है 14.95 lakhs तक तो अभी तक इसमें launch नहीं किया गया है वेराज अगर आप चाहते हैं आपको petrol में लेना है तो petrol में आपको automatic मिल सकता है उसमें भी दो ही variant मिलते है जिनकी शुरुबात होती है 10.86 lakhs से लेके 12.75 lakhs तक वेराज अगर आप मैनल लेना चाहते है तो फिर आपको 8.7 lakhs से लेके 12.58 lakhs तक का budget बजट बनाना पड़ेगा दोस्तो मेरे suggestion में तो Hyundai Creta एक बहुत बढ़िया गाड़ी है बले ही थोड़ी सी महेंगी ज़रूर है पर उसमें safety features उसकी ratings उसका design उसका engine वो Ford EcoSports से कहीं जादा बहतर है दोस्तो अगर आपको कोई भी queries है इन दोनों गाड़ियो के बार में तो आप ज़रूर नीचे comment कर सकते कमेंट बॉक्स में दोस्तो आज की वीडियो तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए हो तो मेरा चानल ज़रूर लाइक और सब्स्राइब करें तो थाइंक फॉर्ट मेरे वीडियो गाइस स्टैमेज एंस्टे टून फॉर में नेक्स वीडियो